आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए कॉम्पिटिटिव जोड़, आपस में बातचीत नहीं करनी है, अब आप ध्यान से देखना है तो आपका नुकसान होगा, ठीक है। कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव जोड़, इंग्लिश में इसको बोलते हैं कॉम्पिटिटिव ऐड। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास हो गया आज की। आज के जो क्वेश्चंस होंगे आपको देखने में बहुत हैवी लगे, आप घबराइएगा मत, एक एक सेकंड दो सेकंड में आपका आंसर निकलता जाएगा, मजा आ जाएगा आपको। खाली करना क्या है, बात को समझनी है और दिमाग रखना है, माइंड को हमेशा स्मार्टेस्ट मोड में रखना है, ठीक है। जब भी आप कॉम्पिटिटिव मैथ पढ़ते हैं तो माइंड को एकदम कंसंट्रेशन मोड में रखिए, एकदम कंसंट्रेशन रखिए, कहीं और ध्यान मत रखिए और चीजों को समझिए, बनेगा दो चार पांच सेकंड में, क्योंकि आपका जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा, स्मार्ट सॉल्यूशन होगा, लॉजिकल सॉल्यूशन होगा, लेंदी मेथड तो होगा नहीं। तो कॉम्पिटिटिव एडिशन, कॉम्पिटिटिव जोड़, जो कंपटीशन में जो ऐड पूछे जाते हैं वो कैसे पूछे जाते हैं, वो चीजें आपको सीखनी है। तो नॉर्मली जो है वो ऐड तो आपको करना आता है, नॉर्मली तो आप जोड़ लेते हैं ना, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कैसे आप ऐड पूछे जाते हैं वो देखिए। मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, साथ ही लिखना आप। One by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety आपको सॉल्व करना है। घबराइए मत, पहले क्वेश्चन लिखिए। One by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety जोड़ना है। तो आप मतलब जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो बच्चे देखते हैं तो खूब मतलब खुश हो जाता है, स्माइल देता है, अरे ये तो आता है, बचपन से सीखे हैं। फटाफट से एलसीएम लेना शुरू किया, जैसे ही एलसीएम लेना शुरू किए, ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन बनेगा नहीं, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक कर रहा है, ठीक है। एलसीएम लेके बना सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको आधा घंटा लगेगा बनाने में, क्योंकि पहले तो आप इतने बड़े हैवी नंबर का एलसीएम निकालिए ना, तो यहाँ तो तरीका वो चीजें करनी नहीं है। तो ये बताएं कि जो चीजें बता रहा हूँ कॉम्पिटिटिव व्यू से सीखना है, नौकरी लेने के उद्देश्य सीखना है। देखिए आप, आप पहले समझना, मैथ को समझना, नोट बाद में करना। देखो इसमें जो नंबर दिए गए हैं ये 20, 30, 42, 50, 56, 72, ये सारे नंबर जो है ये कंजिक्यूटिव फैक्टर वाले नंबर है, कंजिक्यूटिव फैक्टर वाले नंबर है। तो आप कहेंगे सर कंजिक्यूटिव फैक्टर क्या होता है, तो आप बड़े ध्यान से देखिए, जैसे यहाँ पे 20 है तो 20 का कंजिक्यूटिव फैक्टर जो होगा वो होगा फोर इंटू फाइव, बीस का कंजिक्यूटिव फैक्टर जो होगा वो होगा चार गुने पांच, फोर इंटू फाइव। ट्वेंटी के फैक्टर्स तो बहुत सारे होंगे, ट्वेंटी का फैक्टर्स तो वन इंटू ट्वेंटी भी हो सकता है, ट्वेंटी का फैक्टर तो टू इंटू टेन भी हो सकता है। It's a very very important, आगे भी इसका काम आएगा, ये तो टॉपिक सॉल्व करेंगे ही करेंगे, आगे भी इसका बहुत बड़ा यूज है। Two into two into five, बीस के फैक्टर्स तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन कंजिक्यूटिव फैक्टर कौन सा फैक्टर होता है, ऐसा फैक्टर जिसके बीच का गैपिंग वन हो।
ऐसा फैक्टर जिनके बीच का गैपिंग क्या हो, वन हो, उसे क्या बोलते हैं, कंसेक्यूटिव फैक्टर। जैसे देखिए, अच्छा इसे आप फोर इंटू फाइव लिखिए या फाइव इंटू फोर लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैथ में ना सिस्टम होता है। मैथ में क्या होता है, सिस्टम है। पहले फोर इंटू फाइव लिखिएगा तो बेटर होगा, क्योंकि काउंटिंग कहाँ से होती है, वन टू थ्री फोर, हमेशा हम जो नंबर लिखते हैं असेंडिंग ऑर्डर में। मैथ एक सिस्टम है, ठीक है। हम मैथ, हम मान लीजिए अपने जो हम लोग जो मैथ लिखते हैं, जो अपने स्क्रिप्ट में लिखते हैं, तो हम मैथ किधर से लिखते हैं, लेफ्ट टू राइट। हिंदी किधर से लिखते हैं, लेफ्ट टू राइट नहीं लिखते हैं। तो ये सिस्टम है, जो बनाया अपने हिसाब से बनाया, लेकिन उर्दू किधर से लिखी जाती है, राइट टू लेफ्ट, हमको उधर लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो फोर इंटू फाइव, तो बीस का कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या होगा, फोर इंटू फाइव। ऐसा फैक्टर जिसके बीच का गैपिंग क्या हो, वन हो। इसका मतलब ऐसे भी कर सकते हैं जो लगातार हो, वन का मतलब क्या, लगातार। अब मान लीजिए थर्टी है, तो थर्टी का कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या होगा, फाइव इंटू सिक्स। फैक्टर्स तो इसके बहुत सारे होंगे है ना, लेकिन कंसेक्यूटिव फैक्टर, कंसेक्यूटिव फैक्टर को हिंदी में सतत गुणनखंड बोलते हैं। सतत गुणनखंड, ऐसा लगेगा महाभारत का कोई पात्र है, कर्ण का बड़ा भाई सतत गुणनखंड नहीं लग रहा है। तो थोड़ा सा स्मार्ट बनिए हिंदी वाले बच्चे भी, क्योंकि मैथ है, मैथ में तो सबसे क्या है, इसमें तो बात को समझनी है, ठीक है। तो कंसेक्यूटिव फैक्टर बोलने में आसानी होती है, ठीक है। अब मान लीजिए 42 है, तो 42 का कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या होगा, सिक्स इंटू सेवन। अब गौर से देखो, सारे नंबर्स कंसेक्यूटिव वाले फैक्टर वाले हैं, है गौर से है, देख लिए, इतनी तो सारी चीजें समझ गए, कोई दिक्कत तो नहीं। अब आगे चीजें देखिए, अब आप यहाँ ध्यान से देखिए, क्लियर हो गया ना। अब आप देखना यहाँ पे, अब देखिए वन बाई ट्वेंटी, तो वन बाई ट्वेंटी को आप क्या लिख सकते हैं, one upon four multiply five आप लिख सकते हैं। और एक चीज आप समझिए, अभी तो स्टार्टिंग की चीजें हैं, जितना मैथ को समझेंगे उतना बेटर होगा। मैथ में ना बेसिक चीजों को तोड़ना आना चाहिए। अगर मैथ में आप बेसिक चीजें तोड़ना सीख गए तो मैं आपको कह रहा हूं कोई भी बीस सेकंड के भीतर बना लेंगे। सिर्फ दस परसेंट ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपको फंसेगा, जो तीस सेकंड, चालीस सेकंड, पचास सेकंड लग सकता है। आपको बता रहा हूं, मेंटल वर्क ज्यादा करवा रहे हैं, फिजिकल वर्क कम। और मैथ में अगर मेंटल वर्क ज्यादा आपने कम कर दिया, जिस काम दिमाग ज्यादा लगा देंगे उस काम में शारीरिक परिश्रम कम होता है। ये आप समझते हैं कि नहीं समझते हैं? जिस काम में आपने मानसिक चीजें, जो मेंटल वर्क ज्यादा कर दिया तो फिजिकल वर्क क्या होगा, कम होगा ना। मान लीजिए आज से आदि मानव जो थे तो किस पे चढ़ा करते थे आदि मानव? कहीं जाते आते थे तो किससे यात्रा करते थे? बैलगाड़ी से। पहले तो पैदल जाते थे, फिर वो बैल बैलगाड़ी बनाए, लकड़ी वाला बनाए, है ना। फिर मान लीजिए कि पहिया का आविष्कार हुआ तो लकड़ी वाला आने लगा। फिर मान लीजिए ट्रेन बनी, बस बनी, गाड़ी बनी, प्लेन बनी, नहीं बनी, आज चार्टर प्लेन है। आपको यहाँ से मान लीजिए आप बैलगाड़ी से आप बिहार जाएंगे पटना, तो तीन महीना लगेगा जाए में, रास्ते में बैल मर जाएगा, चार बार बैले चेंज कीजिए, नहीं मर जाएगा। अगर यहाँ से ले जाएगा ग्यारह सौ बारह सौ किलोमीटर है, ट्रेन से जाइए तो चौबीस घंटा पहुंचा देगा, नहीं पहुंचा देगा। आप।
पहुंचा देगा। वहीं आप चार्टर प्लेन से जाइए तो पैंतालीस मिनट। तो जिसने प्लेन बनाया उसने दिमाग लगाया, जिसने ट्रेन बनाया उसने दिमाग लगाया, जो बैलगाड़ी बनाया उसने क्या दिमाग लगाया। तो जिस काम में आप मेंटल वर्क हैवी होगा, फिजिकल वर्क क्या होगा, कम होगा। नहीं, उस जमाने में वो बैलगाड़ी बनाया वो भी बहुत बड़ी बात थी, लेकिन उसने उतना मेंटल वर्क नहीं कर पाया जितना जो प्लेन बनाया वो दिमाग लगाया। नहीं लगा। अब आप स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ रहे हैं, कितनी चीजें सुविधा करते हैं आप देखिए। नहीं तो अभी मैं एक पोतना रखे रहता कपड़ा वाला, भिगो करके पानी से ऐसे पोंछते रहते, नहीं होता था पहले। सारी चीजें सेव है, सारा क्वेश्चन सेव है, पीडीएफ टैब बना हुआ है इसमें। तो वही चीज है, मेंटल वर्क जहां ज्यादा होगा वहां फिजिकल वर्क कम हो जाएगा। ये चीज सीखनी, बनाना नहीं है क्वेश्चन को, क्वेश्चन को क्या करना है, चीर फाड़ करना है, ऑपरेट, उसके लिए बात को पकड़नी है। तो ट्वेंटी को क्या लिख सकते हैं, one upon four into five. अच्छा देखिए, अब आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, one by four minus one by five. तोड़ना सीखिए बेसिक मैथ को, कंपटीशन में यही है, नहीं लिख सकते हैं one by four minus one by five लिख सकते हैं। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे ना फिर यही आएगा। अब एक बार सॉल्व कर देता हूँ, सॉल्व कीजिए तो फोर और फाइव कैल्शियम क्या होगा, ट्वेंटी, चार से चार पंचे बीस, पांच से पांच चौका बीस, आ गया एक बट्टा बीस, तो लिख सकते हैं। अब मान लीजिए वन बाई थर्टी है, तो वन बाई थर्टी को क्या लिख सकते हैं, one by five multiply six. फिर इसको ये भी लिख सकते हैं one by five minus one by six, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। अब वन बाई फोर्टी टू है, इसको मैं डायरेक्ट लिख दूं one by six minus one by seven. दिमाग लगाते जाइए, हो गया दो सेकंड में सॉल्व हो गया है, तभी तो बोला मेंटल वर्क ज्यादा है हमारा, ठीक है। तो इसका मतलब वन बाई फिफ्टी सिक्स है, तो वन बाई फिफ्टी सिक्स क्या होगा, सेवन इंटू एट, इसको लिख सकते हैं one by seven minus one by eight, लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। ये चीजें क्लियर हो गई आपको, ये बात समझ गए। तो अब आपको ये बहुत आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं एलसीएम लेकर के। अगर आप इसको एलसीएम लेंगे ना तो फिर यही आ जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं। अभी मैंने आपको क्या बताया था कि रूट सेवन को लिख सकते हैं कि नहीं, सेवन का पावर हाफ। इसको मैंने बताया था लिख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव, लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। रूट एट को टू का पावर थ्री बाई टू भी लिखा जा सकता है। आप धीरे धीरे सीखोगे कोई चीज है। देखिए क्या होता है ना, slow and steady wins the race. अभी तो आप बेसिक मैथ सीख रहे हैं, number system एंड सिंप्लीफिकेशन, ये जब सीखेंगे और इसमें मैं बोला असली मैथ यही है, ये सीख लिए फिर इसके बाद चैप्टर की शुरुआत हो जाती है, खाली इसमें बात को पकड़ लेनी होती है, यही असली चीज है, ठीक है। तो रूट एट कम टू का पावर थ्री बाई टू भी लिख सकते हैं, यही नहीं चाहिए, तोड़ना आना चाहिए हमको, ठीक है। तो अब देखिए इसको हमने तोड़ना सीख लिए, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे अब ध्यान देखना, इसको लिख सकते हैं one by four minus one by five, इसको क्या लिख सकते हैं one by five minus one by six, इसको क्या लिख सकते हैं one by six minus one by seven. अब मैं पूरा लिखूंगा अब नहीं, dot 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 last term को लिखते हैं one by nine minus one by ten, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? आप देखिए ध्यान से, लिख सकते हैं।
अब देखिए, अब गौर देखिए, minus one by five plus one by five cut रहा है, minus one by five minus plus one by six cut रहा है। इसका मतलब क्या, सारा बीच वाला कट जाएगा, तो बच क्या जाएगा लास्ट में माइनस वन बाई टेन और यहाँ पे वन। क्लियर है? तो one by four minus one by ten आप सॉल्व कर दीजिए, एलसीएम कितना आ जाएगा इसका, चालीस दस चार। क्लियर हो रहा है सबसे? कितना हो गया, छह बट्टे चालीस, कटेगा तो काट सकते हैं, दो तिया छः बीस, कितना आ गया तीन बट्टा बीस आपका आंसर है। ये क्लियर है आपसे, कोई दिक्कत है? आप देखिए अगर आप समझ गए तो ये दो सेकंड का काम है, एग्जामिनेशन हॉल में भी ऐसे मत बनाना, अभी आप इसको नोट कर लो, ये कोई दिक्कत नहीं, इसका सॉल्यूशन है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। एग्जामिनेशन हॉल में कैसे करना, देखिए आप मान लीजिए आपको आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, आपको खाली देखना है कहाँ दिया है, आपको सब सब लिखना मत, ये बहुत सामान्य प्रश्न है, ये मत सोचना कि बहुत भयंकर चीज सिंह के जा रहे हैं, समझ गए ना। आपको पूरा पता चल गया कि सारी चीजें कट गई है ना, तो आप डायरेक्ट क्या लोगे एग्जामिनेशन, डायरेक्ट इसका लोगे वन बाय फोर और लास्ट में देखोगे माइनस वन बाय टेन, यही सॉल्व करोगे, इसको इतना लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है बीच वाला सारा नंबर क्या होगा, कट जाएगा। क्लियर है? नोट कर लीजिए, अब आप दस सेकंड में नोट कर सकते हैं इस चीज को। अरे स्टूडेंट्स पढ़ते कहाँ है, अगर आप ईमानदारी से, अगर आपको हिंदुस्तान में नौकरी चाहिए, छः महीना साल भर आप दे दीजिए, लेवल खराब है तो थोड़ा साल भर लगेगा, लेवल बेसिक मैथ का अच्छा है, बेसिक इंग्लिश का अच्छी है तो आप सात से आठ महीना दीजिए और लगे रहिए, फॉर्म सब भरिए। और दो हज़ार चौबीस में तो वैसे ही बहुत वैकेंसी आने वाली है क्योंकि इलेक्शन है, वैकेंसी आ रही है, कोई छोटा और बड़ा मत देखिए, समझ गए ना। पहले एक जगह लीजिए, पहले सरकारी मोहर लगवाइए, हम सरकार के कर्मचारी हैं, कांस्टेबल से लोग भर्ती होता है और एसीपी डीसीपी बन जाता है, नहीं बन जाता है। तो जितने भी यूपीएससी के स्टूडेंट्स होते हैं आप देखेंगे उसमें से 90% स्टूडेंट का कोई बच्चों का आप इंटरव्यू पढ़ना देखना, उसका कोई ना कोई प्रीवियस सिलेक्शन होता है। टेन परसेंट ही सिर्फ बच्चे होते हैं जो डायरेक्ट आता है और वो एक बार आईएएस कंप्लीट कर जाता है पहली बार में, दूसरे वो जानते हो टेन परसेंट कौन बच्चे होते हैं, या तो वो मेडिकल साइड से होते हैं या इंजीनियरिंग होते हैं, उन लोगों का अपना परफेक्शन होता है। इसलिए हिंदुस्तान है ना, इसलिए कोई भी छोटा बड़ा मत देखिए, जो जॉब आए सामने में भर दीजिए, तैयारी का लेवल बेस्ट रखिए। अगर ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो मेहनत रंग लाती ही लाती है। ईमानदारी थोड़ी देर के लिए झुक सकती है, समझ गए, लेकिन कभी ईमानदारी मरती नहीं है। Honesty is the best policy. Clear है? कोई भी क्वेश्चन, अब इसको आपको कुछ करना नहीं है। अब देखिए मैं क्वेश्चन आपको और देता हूँ, साथ ही लिखेंगे, तुरंत सॉल्व करना है। One by twelve plus one by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety, seventy two तक रहने दीजिए, सॉल्व करके देखिए।
क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं। कितना आंसर आया? टू अपॉन नाइन। इसका फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगा? वन बाय थ्री। खाली इसको क्या लिख सकते हैं? One by three minus one by four, उल्टा मत लिख लेना तो माइनस में आ जाएगा। वन बाय थ्री, बीच में सारा कट जाएगा। लास्ट क्या होगा? एट नाइन जा, आठ नमा बहत्तर, minus one by nine. Solve कर दीजिए, एलसीएम लेके आपको आता है सॉल्व करना, इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं। टू बाय नाइन, दो बट्टा नौ इसका आंसर आएगा। कैलकुलेशन अच्छा रखिए, कंप्लीट है। एक क्वेश्चन आप और बना के देखिए, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए इसमें क्या करता है, पहले एक क्वेश्चन आप और बनाइए, कितना भी हैवी दे दे घबराना नहीं है। One by two plus one by six plus one by twelve plus one by twenty. और जब भी ये क्वेश्चन पूछेगा ना वहां से, ये बहुत भयंकर लगेगा देखने में। और जब भी आपको भयंकर लगे तो समझ आना कुछ ना कुछ बात है। वो बात क्या है मैं आपको समझा दिया हूँ। Plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety, अरे कितना भी दे दे कोई दिक्कत नहीं है। Plus one by one ten, एक सौ दस। सॉल्व करके देखिए। वन बाई टू को क्या लिख सकते हैं? ये वन बाई टू है ना, टू को क्या लिख सकते हैं? वन मल्टीप्लाई टू लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते? हाँ, इसका मतलब क्या, पहला टर्म क्या हो जाएगा वन, लास्ट टर्म क्या हो जाएगा वन बाय इलेवन। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, इलेवन वन जाए इलेवन माइनस वन कितना हो जाएगा टेन बाई इलेवन। कंप्लीट है, देख लीजिए, जहाँ दिक्कत हो मुझे पूछ लीजिए। अब वो करता क्या है, आप यहाँ ध्यान से देखना, अब यहाँ समझिएगा थोड़ा। आप एक चीज तो पहले समझ गए, कंसेक्यूटिव फैक्टर वाले नंबर तो समझ गए, नहीं समझ गए? टू के बाद कंसेक्यूटिव फैक्टर कौन सा होगा? सिक्स। सिक्स के बाद कंसेक्यूटिव फैक्टर कौन सा होगा? ट्वेल्व। अब इसका मतलब है कि सिक्स और ट्वेल्व के बीच में जो नंबर आएगा उसका कंसेक्यूटिव फैक्टर नहीं बनता है। आपको कोई पूछे आठ का कंसेक्यूटिव फैक्टर बनता है तो बताइए, तो आठ का कंसेक्यूटिव फैक्टर होता है? नहीं, सारे नंबर्स के कंसेक्यूटिव फैक्टर नहीं होते। आपको एक टॉपिक आएगा तभी तो बताऊं, ये आपको सिखाएगा ही। आगे एक टॉपिक आएगा रूट टेंडर वाला, ऐसा अभी आएगा root twenty plus root twenty plus root twenty, इसमें भी कंसेक्यूटिव फैक्टर का ही काम होता है। धीरे धीरे कोई चीज सीखेंगे ना। तो कंसेक्यूटिव फैक्टर सारे नंबर्स के नहीं बनते, आप गौर से समझिए। मान लीजिए इसका कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या है दो गुने तीन, तो अगला कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या होगा तीन गुने चार। जाहिर सी बात है, अब अगला क्या होगा, चार गुने पांच, तो बारह और बीस के बीच में जितने भी नंबर आएंगे उसका कंजिक्यूटिव फैक्टर नहीं बनेगा। कोई पूछे पंद्रह का कंजिक्यूटिव फैक्टर बनेगा, फिफ्टीन का तो नहीं बनेगा। समझिए वही क्या बोला, mental work, mental work is always greater than physical one. Mental work नहीं करेंगे, भोंदू दिमाग रखे हैं, बैल बुद्धि, तो बैल बुद्धि से आज के डेट में कंपटीशन क्रैक नहीं होता है, समझ गए ना। कंपटीशन है ना, फाइटिंग है। जीरो पॉइंट वन से अगर आप पीछे हट जाएंगे, कोई जीरो पॉइंट वन से आपसे आगे चला जाएगा, सही तो मेरिट लिस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो अब इसका मतलब, अब वो करता क्या है, क्योंकि वो तो हर टाइप का क्वेश्चन बनाएगा। मैथ में कभी भी आप क्वेश्चन को रट नहीं सकते हैं, बात को समझ सकते हैं, क्वेश्चन वो कैसे बना सकता है। अब वो क्या करता है, इस बीच में कोई नॉन कंजिक्यूटिव फैक्टर वाला नंबर डाल देगा, क्वेश्चन वो कैसे भी बना सकता है, आप समझे हैं तो कोई भी क्वेश्चन बना सकते हैं। कोई एक नॉन कंजिक्यूटिव फैक्टर वाला नंबर डाल दिया। अब जैसे देखिए मैं एक आपको क्वेश्चन दिया यहाँ पे, one by six plus one by ten plus one by twelve plus one by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six, मैंने आपको दे दिया सॉल्व करने के लिए। अब आप समझ गए बात को। तो जब भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो एक बार आप देख लेना कि कोई इसमें नॉन कंजिक्यूटिव फैक्टर वाला तो नहीं डाल दिया है। जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो एक बार वो आपको बहुत इजी से पता चल जाएगा, पता ही चल गया होगा। दो, दो कंजिक्यूटिव फैक्टर होगा, फिर सिक्स होगा, फिर ट्वेल्व होगा, बार बार तो लिख रहे हैं, ट्वेंटी होगा, थर्टी होगा, फोर्टी टू, इसके बीच में जो भी आएगा सब नॉन कंजिक्यूटिव वाला होगा, ठीक है ना, क्लियर है। तो जो नॉन कंजिक्यूटिव वाला फैक्टर वाला नंबर होगा उसको आप बाहर निकाल लेना। देखो बहुत ईजी है, देखिए ये है नॉन कंजिक्यूटिव, इसको बाहर निकाल लेते हैं वन बाई टेन। अब इसका तो पता है, इसका टूटेगा तो क्या हो जाएगा वन बाई टू, अब फिर उसका लास्ट ले लेते हैं, है ना, माइनस वन बाई एट। अब इसको आप सॉल्व कर देते हैं। ये सब सॉल्व करने आता है ना, जिनको नहीं आता है ये सब चीजें तो आप मुझे पूछ सकते हैं। और इसका भी मैंने बेसिक मैथ का बना दिया है, इसका ये तीन घंटे का है बेसिक मैथ महायुद्ध, बेसिक मैथ महायुद्ध तीन साढ़े तीन घंटे की क्लास है जो मैंने वीडियो डाला है यूट्यूब पे। अगर आपको प्लस माइनस और सब व्यवस्था है, पहले अपने आप को जानिए कि आपका लेवल क्या है, खुद के प्रति ईमानदार बनिए, तभी ना आप सुधार कर पाएंगे। तो अगर लेवल बहुत खराब है तो वीडियो जाके देखिए, बेसिक मैथ महायुद्ध कवर पेज पे है, थंबनेल पे आप देख लीजिए, कंप्लीट है। अब इसको आप एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम तो निकालने आपको आता है, कितना आ जाएगा चालीस, दस चौक चालीस, बीस आठ पंचे चालीस, बीस चार चौबीस, चौबीस में से पाँच गया तो कितना हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस बट्टे चालीस। क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, कैसे भी बना सकता है, आपका काम है उसको ईमानदारी से देखना। कंप्लीट है। एक क्वेश्चन आप और बना के देखिए, देखिए जब भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ना तो आप एक बार देख लीजिएगा कि कौन सा नंबर नॉन कॉन्जिक्यूटिव वाला है, उसको बाहर निकाल लेना। अब वो रहेगा स्टार्टिंग या बीच में, इधर नहीं देता है, आपको नहीं देगा, नहीं नहीं। एक तो ये क्वेश्चन ही बहुत हैवी है, आप बना रहे कोई बात है, अभी आप गौर कीजिए ना, अगर ये बात नहीं बताया होता, अब वो आते ही सॉल्व करो तो आपका माथा खराब हो जाता। अब आप समझ लिए तो बहुत ईजी है, तो वही तो होता है, जो चीज समझ लिए बहुत आसान है, कोई हार्ड से हार्ड भी चीज समझ लिए तो आसान है, कोई इजी चीज भी नहीं समझ में आ रहा है तो हार्ड है, यही ना होता है। तो नॉन कंजिक्यूटिव वाले को आप बाहर निकालें, देखिए वन बाई टेन को बाहर निकालिए, अब फिर वही प्रोसेस पर आपको तो पता है बीच वाला सारा कट जाएगा, तो वन बाई सिक्स का क्या आ जाएगा वन बाई टू, इसका क्या आ जाएगा सेवन इंटू एट, तो माइनस वन बाई एट ले लिया हमने, इसको हमने सॉल्व कर दिया एलसीएम लेकर के। क्लियर? हाँ ये चीजें वही चीज बोला हूँ, हाँ हाँ मैं समझ गया, ये एलसीएम लिया है टेन टू, इसका अगर आपको ये अभी नहीं बताया जा सकता है, ठीक है, बहुत इसका मतलब है कि बहुत बेसिक लेवल आपका खराब है इस हिसाब से। ये आपको ही बोला था कि बेसिक महायुद्ध है, तीन साढ़े तीन घंटे की मैंने वीडियो है, सब व्यवस्था है भाई, ठीक है, हाँ कोई दिक्कत नहीं, नोट कर लीजिए, कंप्लीट है। अब देखिए एक क्वेश्चन मैं और दूं, चलिए एक क्वेश्चन आप और बनाइए तो आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन कैसे ही बना पूछ सकता है, one by eleven plus one by twelve plus one by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two, one by seventy two plus one by ninety plus one by one hundred ten. मैंने वन हंड्रेड टेन से ज़्यादा तक नहीं देखे हैं, इसलिए मैं एक सौ दस तक दे दिया हूँ दो बार, बाकी कितना भी दे आपको पता है टूट जाएगा। ये बीच में बाय मिस्टेक लिखा है plus one by one seventy, one by seventy two बहत्तर है। एकदम आराम से क्वेश्चन बनाते रहिए। मैथ में वर्कशॉप बहुत ज़रूरी है, कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं उसमें वर्कशॉप या कोई चैप्टर पढ़ते हैं उसमें वर्कशॉप बहुत भरपूर होनी चाहिए। अब वो जब कब जब वो टॉपिक सीखते हैं तब, इसलिए कभी भी मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैथ या इंग्लिश जब भी पढ़ते हैं तो कॉपी कलम साथ रखिए, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ते हैं ऑफलाइन देखते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप चैनल पे भी देख रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, कॉपी कलम साथ में रखिए। ये तो पूरा कट गया, एक बटा ग्यारह तो पहले बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि इसका बनेगा नहीं, बाकी यहाँ से सिस्टम से दिया हुआ है, जिसका क्या हो गया वन बाय थ्री और लास्ट में क्या हो जाएगा माइनस वन बाय इलेवन। आप यहाँ से आप दिमाग लगा लो, plus one by eleven minus one by eleven cut गया, तो इसका क्या हो गया वन बाय थ्री आपका आंसर है।
क्लियर हो गया, वन बाय थ्री। अब जानते हैं एक चीज मैं आपको यह बताता हूं, अभी आप घबराइएगा मत, हाँ अभी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ तो वन बाई थ्री तो निकाल लिए, लेकिन आप एक पढ़ेंगे टॉपिक है इसका, जब कभी कल ऐसा भी होगा कि आप जब इसको ऑप्शन आप देख रहे हैं तो वहाँ ऑप्शन में आपको ये मैच नहीं करेगा। हाँ ऐसे दिया रहता है जीरो पॉइंट टू के ऊपर बार, बार के टर्म में ऑप्शन दिया रहता है इस क्वेश्चन का। देखिए मैथ कनेक्टेड होता है, अभी तक आप सॉल्व कर लिए, बहुत ईजी है, आप घबराइए मत। वहां पर ऑप्शन दिया रहेगा जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर बार, तो वन बाई थ्री को आप जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर बार लिख सकते हैं, ये आंसर है। वहां दिया रहेगा जीरो पॉइंट नाइन के ऊपर बार, ये मैं आपको सिखाऊंगा बार टॉपिक, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो अभी आप इतना तक समझ गए ना, हाँ ये बहुत ईजी है। बार को तोड़ते हैं तो नीचे में नाइन आ जाता है, आपको हम इतना बता दिया है, लेकिन ये पूरा टॉपिक है, ये पढ़ना पड़ेगा, बहुत हैवी टॉपिक है ये, दो क्लासेज लगती है बार नंबर की, ये तो बात की बात है, ऑप्शन तो बाद बना लेंगे इस तरह क्वेश्चन। अब देखिए चीजें क्लियर है, आगे बढ़े। अब देखिए अब वो क्वेश्चन कैसे बनाता है आपको ध्यान से देखना। देखिए अब वो करता क्या है आप यहाँ समझिएगा। जैसे मैं क्वेश्चन साथ ही लिखता हूं, आज जब लिखता हूं तो आप साथ ही लिख लिया करें, कोई दिक्कत नहीं। One upon one upon five six seven, one upon last term है थर्टी नाइन, सॉल्व करने के लिए। ये सब क्वेश्चन बहुत भयंकर होता है, पहले बोला हूं डराएगा आपको, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक करता है इसमें, डॉट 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 कहां तक दिया है। अब देखिए आपको ये क्वेश्चन दे दिया और ये क्या है आपको पता। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि पॉइंट है, दशमलव है, दशमलव नहीं है। जब भी सीरीज में आपको ये यूज किया है ना तो इसको पॉइंट नहीं बोलते हैं, क्या है, मल्टीप्लाई है। वहां लिखा तो रहता नहीं है, जैसे मैं नहीं बोला था अभी, ठीक है, क्या है, मल्टीप्लाई। अब देखिए आपको क्वेश्चन ऐसे भी दे सकता है या उसको ऐसे भी लिख देगा वो, four multiply five plus five multiply six plus six multiply seven plus dot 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 thirty nine multiply forty, दोनों टाइप दे सकता है। कभी भी सीरीज वाले में जब भी आपको ऐसे डॉट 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 दिखे तो ध्यान रखना ये पॉइंट नहीं होता है, दशमलव नहीं है ये, ये क्या है, मल्टीप्लाई है, समझ गए ना। हाँ कभी जानते हैं कभी कभी भयंकर बनाने के लिए ना इसके ऊपर ब्रैकेट लगा डाल दिया ऐसे, बच्चा देखा बाप रे बाप अब क्या होगा, स्क्रीन पे वहां तो आपके जैसे कि आप माउस ऊपर किए तो फट से आया भयंकर पूरा फैला क्वेश्चन रहेगा, ये नहीं होता है। एग्जामिनेशन हॉल में पेशेंस रखना बहुत जरूरी है, ये हमेशा ध्यान रखिए। क्वेश्चन के लंबाई चौड़ाई से कभी मत घबराइए, अरे नहीं आता है नहीं आता है, एक ही क्वेश्चन आएगा ना, अभी तो ढेरों क्वेश्चन बने हुए हैं ना, पच्चीस क्वेश्चन है ना, एक नहीं बना नहीं बना, दो नहीं बना नहीं बना, लेकिन उससे अगर आप वो एक दो क्वेश्चन ना बनने से अगर घबरा जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, बाकी सारे क्वेश्चंस नहीं बनते हैं, ब्लड प्रेशर हाई बढ़ जाता है, सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाती है एग्जामिनेशन हॉल में। ठीक है, ये क्लियर है। मैं आपको एक चीज बताता हूँ पहले इसको देखिए, कुछ नहीं है, उसी का वर्जन है। आप गौर से देखिए, आपको ये और इजी कर दिया। आप इसको गुना करो तो ये क्या है, दोनों क्वेश्चन सेम है, ये क्या है वन बाय ट्वेंटी, ये क्या है वन बाय थर्टी, ये क्या है वन बाय फोर्टी टू, है क्या नहीं है? बस आप समझ गए। आपको और इजी दिया, ये कंजिक्यूटिव फैक्टर है सारे, नहीं है कंजिक्यूटिव फैक्टर, तो बस आपको तो पता है बीच वाला सारा कट जाएगा, डायरेक्ट लिखो ना वन बाय फोर, अब माइनस लास्ट में वन बाय फोर्टी, ये ले लो आप और लास्ट में ले लो, सॉल्व कर दो, आपको पता तो है। ये बहुत बड़ी बड़ी सीरीज बनाता है, कभी कभार प्लस के टर्म में दे दिया रहेगा, कभी कभार ऐसे मल्टी ऐसे खींच खींच करके सौ सौ तक ले जाता है। ये मैंने सौ सौ तक की सीरीज देखे हैं, कितना तक भी ले जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है? One upon one multiply two plus one upon two multiply three plus one upon four three multiply four plus dot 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 one upon ninety nine multiply hundred, कुछ नहीं, फर्स्ट टर्म लास्ट टर्म वो तो गया फर्स्ट टर्म यानी कि वन अपॉन वन यानी कि क्या हो गया one, last term one upon hundred minus one upon hundred, solve कर दीजिए कितना आएगा नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड, आपका आंसर है ये।
मतलब ऊपर के तो ऐड कर दिए।
ये बीच में सारा वाला कट जाएगा, अब ये बताया था आपको, ध्यान से देखिए, बीच में कट जाएगा ना, तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को क्या करते हैं माइनस करते हैं, सारा तो बीच में कट जाएगा।
हाँ, और फिर आपने one
हाँ क्लियर है
one upon twenty plus one upon thirty plus
नहीं? मैंने आपको समझाया ये, इसको ऐसे यही है वो चीजें, ये इसको आप ऐसे लिख सकते हैं ना।
अच्छा। हाँ हाँ।
क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं? हाँ कोई नहीं, पूछ लीजिए, कोई दिक्कत तो नहीं ना, देख लीजिए, हाँ समझ के नोट करते जाइए, मैं टाइम देता हूँ पाँच दस सेकंड। नहीं सीरीज है ना ये, अगर सिर्फ माइनस ऐसे क्वेश्चन तो बनेगा नहीं ना, सीरीज में है ना। अगर मान लीजिए इसको आप बनाना चाहते हैं साइन चेंज कर दीजिएगा, इसे फर्क, लेकिन कभी भी सीरीज में कहीं आप देखें सीरीज में जो माइनस में बनेगा, संभव ही नहीं है कि माइनस में बन जाए, ये बढ़ते हुए क्रम में है ना, सीरीज बनाएगा ना। क्लियर है? कंप्लीट। अब देखिए जल्दी फटाफट नोट कीजिए, नोट करने में माहिर। क्लियर है? समझ लिया तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, एग्जामिनेशन हॉल में कभी आप गौर से समझना, एक पॉलीग्राफी टेस्ट होती है, आप लोग जानते हैं पॉलीग्राफी टेस्ट है, एक झूठ पकड़ने वाली मशीन बोलते हैं, लाई डिटेक्टिंग बोलते हैं इसका। वो क्वेश्चन ही पूछता है कि पॉलीग्राफी क्या होता है, जीके जीएस में क्वेश्चन पूछता है कि पॉलीग्राफी क्या होगा। तो जानते हैं कि जो झूठ पकड़ने वाली जो मशीन होती है, मैं आपको ये समझा रहा हूं कि एग्जामिनेशन हॉल में देखिए, आप कभी देखे होंगे कुछ बच्चों को कि एग्जामिनेशन हॉल के जब बाहर वो पेपर दे के गया, मतलब वो पेपर देने के लिए गया, और जब एग्जामिनेशन हॉल के बाहर जब आया देखते हैं कुछ बच्चे, अरे बाप रे बाप, मारना था आठ का ए, मार के आ गया आठ का बी। देखिए कुछ बच्चे अफसोस करते रहते हैं बाहर एग्जामिनेशन, या आपके साथ भी होता होगा। एग्जामिनेशन हॉल में वो चीजें क्यों नहीं आती आपको, और वही चीजें जैसे आप बाहर आते हैं तो आपको कैसे पता अच्छा आठ का ए आंसर है। क्यों? कि एग्जामिनेशन हॉल में ना माइंड प्रेशर में रहता है, आपका माइंड डरा हुआ रहता है, अंडर प्रेशर वर्क करता है। जैसे ही प्रेशर रिलीज होता है, जैसे एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आता है, आपका माइंड अच्छा सोचना शुरू कर देता है। तब जो फट से याद आता, अच्छा क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर था ए, या मार के आगे है बी। नहीं होता प्रेशर में, हम प्रेशर में रहते हैं। पेशेंस रखना बहुत जरूरी होता है एग्जामिनेशन में। गट्स वो खूब पढ़ के जाइए, वो होगा कैसे? बार बार प्रैक्टिस करने से। पॉलीग्राफी एक झूठ पकड़ने वाली मशीन, लाई डिटेक्टिंग, ऐसे फिल्मों समय देखते होंगे जब तक मशीन लगा देता है, लेकिन नहीं, हमारे देश में कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ती है। जैसे नार्को टेस्ट होता है, लाई डिटेक्टिंग चीजें होती है, इसे कोर्ट नहीं देता है इन सब मामलों में। अब देखा था कि जब कोई मामला बहुत गंभीर हो गया तभी आप कोर्ट से लेते हैं। तो लाई डिटेक्टिंग मशीन जो है, आप ध्यान से कैसे काम करती है, वो किस आधार पे काम करती है, किस झूठ पकड़ती है। तो लाई डिटेक्टिंग मशीन जो है, जो पॉलीग्राफी टेस्ट होती है, वो दो चीजों पे काम करती है। पहला हार्ट बीट, पहला हार्ट बीट और दूसरा ब्लड प्रेशर। ये क्वेश्चन है जीके का कि पॉलीग्राफी टेस्ट जो है वो किस आधार पे काम करती है, शरीर के किस फंक्शन पे। तो पहला किस पे? हार्ट बीट पे, धड़कन पे, और दूसरा ब्लड प्रेशर पे। दुनिया में लगभग सात अरब आबादी है, है ना। अभी तक कोई ऐसा व्यक्ति पैदा नहीं हुआ है, अब वो मशीन फेल भी हो सकता है, फेल होने का कारण है, कैसे वो मशीन फेल हो जाएगी। तो अभी तक कोई ऐसा व्यक्ति पैदा नहीं हुआ है कि झूठ बोलते समय अपने बीपी को और हार्ट बीट को नॉर्मल रख ले, ऐसा नहीं हुआ है। और जिस दिन कोई व्यक्ति झूठ बोलते समय हार्ट बीट को और बीपी को समान अवस्था में रख ले तो मशीन क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ है। आप कहेंगे सर हम तो कोई दिक्कत नहीं, देखिए अब क्या होता है, तब समझिए। अब पुलिस है, मान लीजिए कोई आदमी खून किया है, पुलिस आया, एक तो पुलिस, एक तो, एक तो पुलिस को देखते ही धड़कने बढ़ जाती है, अच्छा देखनी बढ़ जाती है। अब पुलिस है और पुलिस आएगी, ठीक है, अच्छा इसी का लाइट डिटेक्टेड है, चलो जाए, चलो बीपी टेस्ट करो इसका, तुरंत बीपी टेस्ट कर लिया, हार्ट बीट टेस्ट करो इसका, सब कुछ ठीक है जी। अब उसको लाइट डिटेक्टिंग टेस्ट पे ले जाएगा वहां पे, पहले तो चेक कर लेता है ना, लाइट डिटेक्टिंग टेस्ट होने से पहले उसका पूरा नॉर्मल जांचेगा कि बीपी कितना है, दस मिनट तक, वो एक घंटे का प्रोसेस होता है, दस मिनट बाद बीपी मापता है, पंद्रह मिनट बाद बीपी मापेगा, बीस मिनट बाद बीपी आएगा, धड़कन मापेगा, दौड़ा के देखेगा, हफा के देखेगा, सब ऐसे ले तो तब देखेगा ना कि नॉर्मल में कितना है, नॉर्मल है ठीक। अब उसको ले गया, अब काल कोठरी में ले गया, तीन बाई तीन का या चार बाई चार का कमरा होता है, एक ऑफिसर रहेगा, यहाँ बंदूक रखा रहेगा। अब उसको काल कोठरी में बैठाया, फॉक्स मारा यहाँ पे लाइट।
फॉक्स मारा, फॉक्स सिर्फ उसी के ऊपर पड़ रहा है और किसी के ऊपर नहीं पड़ रहा है। अब उसको पूछ रहा है कि ऑफिसर खड़ा है, ऐसे चेयर पे टांग दिया है, बोल रहा है बता खून किया है कि नहीं। एक तो, एक तो आदमी जो है, एक तो पुलिस से ऐसे ही डर गया, दूसरी बात जैसे पूछता है कि बता खून क्या है कि नहीं। अब आप मान लीजिए आप तो खून किया है, अंदर से तो आवाज आ रही है खून के, आप बोल रहे हैं ऊपर से नहीं नहीं नहीं, नहीं सर हम खून नहीं किया है, लेकिन मशीन तो आपके इंटरनल प्रोसेस को एक्टिविटी को माप रहा है, वहां दे दिया ग्रीन सिग्नल, मारा पुलिस धरा से, हाँ सर खून किया है। क्योंकि कभी कोई आदमी जो झूठ बोलता है ना, वो आप जानते कहां बाहरी से बोलते हैं, आपके हार्ट बीट और ब्लड प्रेशर वो नॉर्मल रहता ही नहीं रहता है। तो यही होता है एग्जामिनेशन, आपको आता भी रहेगा एग्जामिनेशन में, यही प्रॉब्लम है, आता है धड़ कर आ रहा है, हाथ कांप रहा है बीच में, वो चीजें हटा कब सकते हैं आप, तो पैशन से और मेहनत से, बार बार चीजों से। देखिए ये क्लियर हो गया। अब आप गौर करना, एक तो मैं इस चीज आपको समझा दिया हूं, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें ना। अब देखिए आप गौर करना, कंसेक्यूटिव फैक्टर में कितने का गैप होता है, वन वन का गैप होता है, मैंने आपको बताया था। अब इसमें क्वेश्चन का जब लेवल बढ़ाएगा तो इसमें गैप कुछ भी दे सकता है, दो का भी गैप दे देगा, तीन का भी गैप दे देगा, चार का भी गैप दे देगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन मैं यहां लिख रहा हूं, one upon five multiply seven plus one upon seven multiply nine plus one upon nine multiply eleven plus one upon eleven multiply thirteen plus one upon thirteen multiply fifteen. It's a very very important question, note कीजिए आप। और कभी वही बोला हूं कि घबराइए मत, कभी भी नहीं घबराना है, आप ही से बनेगा, छात्र से ही सब कुछ बनता है, खाली चीजों से। अब देखिए आप, तो अभी तक जो क्वेश्चन आपने बनाए तो उस क्वेश्चन में क्या था, कंसेक्यूटिव फैक्टर वाला था, एक एक का गैपिंग था वो। अब इसके बीच में गैपिंग कितने का आ गया है, दो का गैपिंग आ गया। आपको जबरदस्त तरीका बताता हूं, एक सेकेंड में आंसर निकलेगा। आपको क्या करना है, यहां जितने का गैप हो आप गैप बाहर निकाल लेना, बुद्धि से काम करो, गैप बाहर निकालो, वन बाय टू बाहर निकालिए गैप। अब बाकी कुछ नहीं करना, बाकी प्रोसेस सेम है। जैसे कैसे लेते हैं, फर्स्ट टर्म तो वन बाय फाइव, अब minus last term one by fifteen, बाकी बीच में क्या हो गया, कट गया। बाकी प्रोसेस कंसेक्यूटिव फैक्टर वाला ही है। गैप जितना था गैप को बाहर ले लिए, दो सेकेंड में आंसर हमारा निकल गया। अब इसको सॉल्व करना आता है, वन बाई टू, इसका एलसीएम लेंगे पंद्रह, पांच दिया पंद्रह, पंद्रह एक पंद्रह, इस सब में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई थ्री में से वन गया टू, टू अपॉन फिफ्टीन, टू से टू कैंसिल, वन बाई फिफ्टीन। आज जानते हैं पहला ऑप्शन वहां रहता है टू बाई फिफ्टीन, जो कि क्या है गलत, और सही क्या है वन बाई फिफ्टीन। जी जितना गैप होगा बाहर ले लेना है, बाहर लेना है आपको। हाँ अब नहीं तो क्योंकि सीरीज है, सीरीज में कभी ना अलग अलग गैप नहीं देगा आपको।
इक्वल गैप होगा तभी ना किसी में अलग।
बोर्ड में आपको लिखा है ना, बोर्ड मास का कॉम्पिटिशन सीरीज है ये। कभी जैसे आप सोचेंगे कि फाइव इंटू सेवन यहाँ नहीं, कभी गैप नहीं देगा वो, तब तो नॉर्मल क्वेश्चन हो जाएगा, बनेगा ही नहीं।
एक तरह से ये बोर्ड मास का पार्ट है, कॉम्पिटिटिव एडिशन में बोल दिया हूँ, बोर्ड मास सीरीज बोलते हैं इसको। बहुत हैवी हैवी क्वेश्चन आता है इसमें। अभी तो मैं आपको बेस पूरा क्लियर करवा दिया हूँ, और भी टाइप्स की चीजें हैं जो हम आपको बाद में बताएंगे, बोले इतना सीख लीजिए ना। Number system and simplification, ये पार्ट बहुत बढ़िया से कीजिए, किसी एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आता है। कभी कभार तो एग्जाम सेक्टर का अगर मूड गरमाया हुआ है तो दस दस क्वेश्चन यहीं से पूछ देगा आपका, खाली देखेंगे बस, अरे बाप रे मेरे में तो खाली बेसिक मैथ का क्वेश्चन था number system वाला। तो वो चीजें होती है क्योंकि इसका दायरा बहुत बड़ा है, डेढ़ महीना दो महीना जाता है। हाँ वही तो बोला हूँ, बहुत। अभी एक बच्चा डीआरडीओ का पेपर दे के आया था, उसमें पचास क्वेश्चन थे, डीआरडीओ में भी पचास क्वेश्चन मैथ का पूछता है, तो उसमें मैथ का क्वेश्चन, उसमें ग्यारह क्वेश्चन थे इस वाले में। एक लड़का मुझे बोला कि मुझमें सर ट्रिगो के तेरह क्वेश्चन थे, वो सेट अलग अलग बनाता है, ट्रिगो को मुझे तेरह क्वेश्चन। एक बच्चा बोला कि सर मुझमें अट्ठारह क्वेश्चन बेसिक मैथ के थे number system and simplification का, मुझमें एडवांस मैथ था ही नहीं। अठारह क्वेश्चन बेसिक मैथ से सारा क्वेश्चन पूछा था, उससे percentage, profit and loss, time and work, यहाँ सबसे क्वेश्चन थे। तो क्योंकि सेट अलग अलग बनाता है ना, आपको सिलेबस पूरा पढ़ना है, कौन सा सेट आपको मिलेगा ये कौन जानता है। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं? देख लीजिए, क्लियर है ना? ठीक है, चलिए आगे बढ़े इसमें। अब देखिए एक क्वेश्चन आप बना के देखिए, एक क्वेश्चन आप बना के देखिए, one upon one multiply four plus one upon four multiply seven, seven multiply three plus extremely sorry ten, ten extremely sorry ten है ये, ten multiply thirteen plus thirteen multiply sixteen plus sixteen multiply nineteen. Solve करके देखिए, मैं थोड़ा जानबूझ के कैलकुलेशन आपको अच्छा दे दिया हूँ, इससे कैलकुलेशन अच्छा होगा आपका। बहुत ईजी है, घबराना नहीं है, बहुत आसानी से बन जाएगा। बन गया होगा। गैप कितना है? थ्री का, तो वन बाई थ्री बाहर लिए, इसमें first term, first term one by one मतलब वन, और लास्ट टर्म कितना है वन बाई नाइनटीन, हो गया वन बाई थ्री, ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई, नाइनटीन वन जा नाइनटीन। इसको सॉल्व करने आता है सबको, जब भी ऐसा कहीं दिखे ना आपको तो इसको हमेशा मल्टीप्लाई करना, इसको हमेशा अगर यहाँ माइनस होगा तो इस वाले को माइनस, अगर यहाँ प्लस होगा तो इस वाले को प्लस। नाइनटीन वन जा नाइनटीन, उन्नीस एक उन्नीस, उन्नीस में से एक गया, कितना हो गया अट्ठारह बट्टे उन्नीस। अब ये कटेगा तो काट देना, तीन छः अट्ठारह, सिक्स बाई नाइनटीन। हाँ, जो छोटी छोटी चीजें भी आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर इसे मैं बता दूं, जैसे कहीं दिया रहता है ना five plus one by seven, three plus one by eleven, two minus one by six, आपको कहीं भी ऐसा ऐसी चीज आए तो शॉर्ट में कैसे करते हैं आप सीख लीजिए इसको, छोटी छोटी चीजें सीखिए। आप हमेशा इसको मल्टीप्लाई करना, हमेशा अगर प्लस माइनस वाला कहीं भी आए तो आपको हमेशा क्या करना है, इसको और इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना। सात पंचे पैंतीस, अगर यहाँ प्लस हो तो इसको प्लस, अगर यहाँ माइनस हो तो इसको माइनस। सात पंचे पैंतीस एक छत्तीस बट्टा सात, शॉर्ट में ऐसे करते हैं इसको। ग्यारह तिया तैंतीस एक चौंतीस बट्टे इलेवन, छह दूनी बारह माइनस है तो ग्यारह बट्टे छह, सेम मैंने वहां किया, ठीक है। क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, मैं पहले बता दूं, अभी तो मैं आपको बेसिक चीजें क्लियर कर रहा हूं, आगे जैसे बढ़ेंगे तो कुछ हाई लेवल के क्वेश्चंस इसमें बाद में आएंगे। एक मैं क्वेश्चन आपको और देता हूं, क्लियर है? यहां से फटाफट नोट कीजिए, नोट करने में लापरवाही नहीं। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए हाँ, अब देखिए जैसे कि अब मैं आपको कोई नहीं, एक क्वेश्चन मैं आपको और देता हूं। यहाँ देखिए क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, कैसे भी मतलब कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया, देखिए one by two plus one by six plus one by twelve plus dot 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 one upon n into n plus one. It's a very very important question. अभी मैं ज़्यादा दायरा इसका नहीं बढ़ाऊंगा क्योंकि स्टार्टिंग की क्लासेस हैं, धीरे धीरे कुछ चीज़ें कुछ इस टॉपिक के ना मैं भी बेसिक टू मीडियम करा दूं, कुछ बाद में भी देख लेंगे, ऐसे समझ के हैं सारा क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। हाई लेवल क्वेश्चन क्या करता है, कुछ स्टेप्स बढ़ाते हैं, चेंजेस करते हैं, वही मैं एक दे दिया हूँ क्वेश्चन। हाँ, देखिए अब यहाँ पे अब गौर से देखो, अब ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको क्या लिख सकते हैं, one upon one multiply two, इसको क्या लिख सकते हैं, one upon two multiply three, इसको क्या लिख सकते हैं, one upon three multiply four dot dot dot. अब देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, one upon n multiply n plus one, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? एन का कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या होगा, एन प्लस वन नहीं होगा। मान लीजिए बीस लेते हैं तो बीस का कंसेक्यूटिव फैक्टर क्या है, चार गुने पांच, तो चार का नेक्स्ट पार्ट क्या होता है, पांच। अगर आपको कोई पूछे कि एन का नेक्स्ट कंसेक्यूटिव फैक्टर में क्या आ जाएगा तो एन प्लस वन। आपको कोई पूछे कि एन प्लस फोर का नेक्स्ट पार्ट क्या होगा कंसेक्यूटिव में, तो क्या होगा, एन प्लस फाइव। एक ही का गैप होता है ना, कुछ भी डाल सकता है यहाँ पे, कुछ भी मतलब कुछ भी। अब देखिए आपको तो पता है सारा बीच वाला क्या होता है, कट जाता है। मैं डायरेक्ट लिख दूं पहला टर्म यानी कि वन, लास्ट टर्म क्या हो जाएगा, one upon n plus one. अभी बताया था इसको, इसको मल्टीप्लाई करना है तो एन प्लस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो n plus one, n plus one में से माइनस वन जाएगा तो प्लस वन माइनस वन कट जाएगा, कितना आ जाएगा आपका n upon n plus one, इसका आंसर हो जाएगा।
क्लियर है? अब देख लो, दिक्कत हो जहां पूछ लीजिए। इसको सॉल्व किए ना तो ये क्या हो जाएगा, एन प्लस वन, ये हो जाएगा माइनस वन ना, तो प्लस वन माइनस वन कट जाएगा, ऊपर में एन नहीं बचेगा ना। अब बेसिक में थोड़ा खराब हो तो थोड़ा टाइम दीजिए घर पे और रेगुलर दीजिए, ठीक है। हाँ कंप्लीट है। आगे जब इसी में करता क्या है, अभी तो मैं ज्यादा खींचता नहीं हूं इसको, जानते इसी में क्या करेगा, वो इक्वेशन बना देता है। जैसे अब दे दिया one by two plus one by six plus dot dot, अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन इक्वेशन बना दिया, यहाँ दे दिया फोर बाई फाइव इक्वल, अब कहा इसमें एन का वैल्यू बताओ, नया क्वेश्चन है कुछ नहीं, आपको समझ में आना चाहिए, ये तो समझ गए ना, तो आपने तो सॉल्व किया। एक मिनट इसको आप नोट कर लीजिए, नोट कर लिया है ना। अब देखिए आपने तो अभी सॉल्व किया इसको, अभी क्वेश्चन नया आ गया, मैं आपको दे दिया ये क्वेश्चन बना बना दिया, ये नया क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया, ये अब क्वेश्चन है, मैंने दे दिया फोर बाई फाइव। अब मैंने कहा एन का वैल्यू निकाले, कभी वहां एन डाल देगा, कभी एक्स डाल देगा, कुछ भी। तो आपने सिर्फ इसको सॉल्व किया था सिंपल, सिंपल को सॉल्व करने पर कितना आया था, n upon n plus one, यहाँ पे क्या दे दिया equals to four by five. अब इसमें कुछ है नहीं, ये अब इक्वेशन है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकालते हैं, पता है सबको, फाइव एन अब फोर एन प्लस फोर, इसको उठा के इधर ले जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा। जिनका ये सब लेवल खराब है, मैं पहले बोला हूं बेसिक मैथ का महायुद्ध तीन साढ़े तीन घंटे क्लास है, जाकर देखिए, पूरा क्लियर किया हूं मैं, ठीक है। तो इसको उठा के इधर ले जाएंगे, साइन चेंज जाएगा, फाइव एन से फोर एन जाएगा, एन एन कितना आ जाएगा फोर। कुछ भी बना सकता है कैसे भी, मैथ समझने की चीज है, समझ गए कुछ भी हो जाएगा। ये कंप्लीट है, इस टाइप के क्वेश्चन बना लेंगे ना, देख लीजिए। अब इसमें मोड चेंज होगा, एक पार्ट इसमें और है, इसको अभी कंप्लीट करेंगे, साथ ही दोनों होते हैं। नोट कर लिया है, बढ़ाऊं आगे, क्लियर करूं, चलिए क्लियर ना, चलिए देखिए, अब देखिए आप क्वेश्चन पहले आप लिख लेना, घबराना मत, खाली डर के आगे जीत है। Triple nine and one upon seven plus triple nine two upon seven plus triple nine three upon seven plus triple nine नौ सौ निन्यानवे, अब सही चार बट्टे सात plus triple nine five by seven plus triple nine, अब छोड़ देते हैं जगह नहीं है, सिक्स बाई सेवन। घबराइए मत, घबराइए मत।
मैथ में कितनी भी अभी पॉलीग्राफी टेस्ट वाली बात बताई थी ना, हाँ, धैर्य बना के रखना है, बीपी को हमेशा नॉर्मल रखना है। जब भी एग्जाम सेंटर जाएं एक वाटर बोतल जरूर ले जाएं, ऐसे बाहर अंदर तो नहीं ले जाया जाता है, पहले जाएं तो अपना हाँ पानी वानी पी के नॉर्मल रहे। ऐसे वहाँ पानी रहता है, उस समय तो पानी पीने का इतना होश नहीं रहता है, लेकिन अगर कभी घबराहट हो, बेचैनी हो, दो मिनट टाइम वेस्ट कर लेना, पानी पी के आ जाना, क्योंकि पानी जो है ना तुरंत आपके पेशेंस को नॉर्मल में लाता है, ब्लड प्रेशर घटाता है। हम ये सोचिए कि पानी पीने में पाँच मिनट टाइम लग जाएगा, उसके चक्कर में पंद्रह मिनट खराब हो जाएगा। होता है कभी कभी घबराहट हो जाती है। क्लियर है? अब ध्यान से देखना आप, आप पांच मिनट तक देखो, ये बनेगा दो सेकंड। पहले घबराना नहीं है, आप कॉम्पिटिटिव मैथ पर आप स्मार्ट सॉल्यूशन ले रहे हैं, ट्रिकी सॉल्यूशन ले रहे हैं, लॉजिकल सॉल्यूशन ले रहे हैं, लेंदी मेथड आप नहीं पढ़ रहे हैं। आप देखिए, आप एक नई चीज सीखेंगे। आप इसे जानते हैं, इसे क्या बोलते हैं? मिश्रित भिन्न बोलते हैं इसको। आपको पता है ना, ये मिश्रित भिन्न है, मिक्स फ्रैक्शन। आपको कहीं भी ऐसा दिखता है, जानते हैं इसके बीच में प्लस होता है। एक आप नई चीज सीखिए। अभी मैंने बताया ना कि आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं क्या बोला था कि बेसिक मैथ को तोड़ना आना चाहिए। पहले आप यहां सीखिए, इसको बाद में देखेंगे। आप देखिए यहाँ पे अगर कहीं आपको दो सही एक बट्टा चार दिया रहता है तो आप इसको कैसे सॉल्व करते हैं? अभी तक आप मैथ में सॉल्व करते होंगे तो क्या करते होंगे, इन दोनों को गुना कर देते हैं, चार दूनी आठ, फोर टू जा एट, एक नाइन कर देते हैं ना। अब देखिए आपको नई चीज सीखी इसमें, जानते हैं इसका मतलब क्या होता है? इसके बीच में, इसके बीच में प्लस होता है। आप इसको ऐसे लिख सकते हो two plus one by four, yes आप लिख सकते हो। अब सॉल्व करके देखिए, चार दूनी आठ, अभी तो सिखाया था एक नौ, नौ बट्टे चार। आई बात समझ में? कोई भी मान लीजिए तीन सही कहीं भी आपको दिया हुआ है सात बट्टे नौ, इसका मतलब आप डायरेक्ट इसको लिख दो नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस सात चौंतीस बट्टे नौ, या आप इसको ऐसे नहीं सॉल्व करके इसको ऐसे भी लिख सकते हो तीन प्लस सात बट्टे नौ, तभी चीजें हुई है। फिर सॉल्व करोगे तो तोड़ना आना चाहिए। अभी आपने सीखा ना कि वन बाई सिक्स को क्या लिख सकते हैं, one by two minus one by three, या तो आगे आपको ना आगे बहुत काम आएगा ये चीज, पहले आप समझ गए। तो अब आप गौर से देखिए यहां पर, तो इसके बीच में सब जगह क्या है, प्लस, इसके बीच में सब जगह क्या है, प्लस। इसको हम क्या लिख सकते हैं, triple nine plus one by seven, triple nine plus two by seven, triple nine plus three by seven. अब मैं पूरा नहीं लिखूंगा, dot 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 triple nine plus six by seven. कभी भी घर पे पढ़ते हैं ना, जितनी देर पढ़ते हैं एकदम फोकस करके पढ़िए। एक ही घंटा पढ़ते हैं, ये नहीं कि किताब रखे हैं या ध्यान कहीं और है, सो नहीं, गड़बड़ा जाएगा। घर किसी को दिखाने के लिए कभी मत पढ़िए, अपने लिए पढ़िए। माँ बाप का तो जीवन गुजर गया, उनका जो था वो गया, आप गलत सोचते हैं, आप उनके लिए पढ़ते हैं, उनको सिर्फ खुशी होगी, मेरे बेटे खुश हैं। अगर आप कष्ट में होंगे सबसे ज़्यादा उनको कष्ट होता है, दे नहीं पाएंगे। उनका जो जीवन था गुजर गया, वो जाएंगे तो वैष्णो देवी घुमा देंगे। हाँ, अब नैनीताल थोड़ी ले जाएंगे उनको, शिमला। हाँ हाँ हाँ, वो गया, हम।
तो उनका तो जमाना निकल गया, वो जो किए उनके भाग नसीब में जो था वो था, अब आपका करना है। लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी उन्हीं को मिलती है। तो जब भी पढ़ते हैं, आधे घंटा पढ़ते हैं, एक ही घंटा पढ़ते हैं, मन ला के पढ़ा कीजिए, किताब ज़्यादा देर तक मत पकड़िए और कभी गैप लेके पढ़ा कीजिए, लगातार कभी भी मत पढ़िए, स्पेल बाय स्पेल पढ़िए। डेढ़ घंटा दो घंटा पढ़े, फिर दस मिनट पंद्रह मिनट बात कर लिए, किसी से घूम फिर लिए, मम्मी पापा से बात कर लिए, लेमन टी पी लीजिए, कभी दूध वाली चाय मत पीना, कैंसर का एलिमेंट्स पाया जाता है, दूध वाली चाय कभी मत पीना। कुछ लोग देखते हैं कि दूध वाली चाय को देखते हैं, खूब दूध, एकदम पूरा दूध, चाय नहीं तो चाय पत्ती डाल देता है, खौला रहा है, चाय काली हो गई है एकदम, कह रहा छोड़ दो, मैं हबसी से भी ज्यादा आप काली हो गए हो, तभी कहता खौला उसको, नहीं होता कुछ में, कभी दूध वाली चाय कैंसर के एलिमेंट्स पाए जाते हैं। चाय कभी पीने हो तो गर्मी के समय में लेमन टी पिया करो, एक कप पानी लो, शक्कर डालो और आप नींबू डालो, बनाने के बाद आधा नींबू डालो। और ठंड के दिनों में पीनी चाहिए तो अदरक वाली चाय, जिंजर टी, एक कप आप पानी लीजिए, हाँ थोड़े थोड़ी सी चीनी डाल दीजिए और अदरक को कूच के डाल दीजिए, आप ठंड के समय में वो पीजिए। ये दो चाय पिए जाती है जो है। कभी दूध वाली चाय मत पीना, बहुत खराब चीज़ है, गैस की प्रॉब्लम होगी, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो जाएगा, मन विचलित होने लगेगा। आज की डेट में भारत में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या आ रही है, आप घर में जाकर देखिए, पूछिएगा किसी से, चाय कभी नहीं देखिए कभी चाय पीते हुए किसी को, अच्छे लोगों को, अच्छे लोग जो आदत खराब कर लिया वो तो है ही, अब उसको तो कुछ नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ जो अच्छे मतलब अच्छे का मतलब जो समझदार होते हैं वो कभी नहीं पियेंगे आप। ऐसे हिंदुस्तान में ये सब चीज़ें लोग नहीं करता है, लेकिन स्वास्थ्य ही धन है, शरीर मस्त रहेगा तब ना पढ़ोगे। अब देखिए यहाँ पे, अब गौर कीजिए, अब इसको हम सॉल्व करते हैं। अब देखो कैसे सॉल्व करेंगे। पहले हम ना ट्रिपल नाइन को देखो, ट्रिपल नाइन कितनी बार आया है, अब ध्यान से देखो, एक बार यहाँ पे, दो बार, तीन बार, कहाँ तक गया है, छह, तो ट्रिपल नाइन कितनी बार आया होगा, छह बार। अब ध्यान देखिए दो सेकंड बनेगा, ट्रिपल नाइन कितनी बार आया है, छह बार। तो पहले ट्रिपल नाइन को हम जोड़ लेते हैं, तो ट्रिपल नाइन और गुने छह, ट्रिपल नाइन को छह बार तक हम सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे भी ध्यान रखना, तो एक तो है कि ट्रिपल नाइन को आप छह से डायरेक्ट गुना कर लीजिए, तो इसमें भी टाइम लगेगा। अब थोड़ा और दिमाग लगाओ, हर स्टेप पे दिमाग लगाओ। मैं क्या बोला हूं, कोई भी चीज कॉम्पिटिटिव मैथ में हार्ड नहीं लगनी चाहिए, हर स्टेप स्मूथली चलना चाहिए। तो ट्रिपल नाइन को छह से गुना कर सकते हो, लेकिन थोड़ा आपको हल्का सा ही थोड़ा सा आपको रोक दिया, स्पीड को रोका, तो अब आप क्या करो, और दिमाग लगा लो। यहाँ पे ट्रिपल नाइन को क्या लिख सकते हो, एक हजार माइनस एक नहीं लिख सकते हो आप। अब इसको आप छह से गुना कर दो तो छह हजार में से छह जाएगा, छह हजार रुपया आपके पास है, उसमें से कोई छह ले लिया तो कितना बच गया, पांच हजार नौ सौ चौरानवे रुपया। दिल खोल के पढ़िए, तो बोला एकदम ध्यान से दिमाग लगाइए हर जगह। तो इसको आप ट्रिपल नाइन को सॉल्व कर दिया। अब ध्यान देखो, अब आपके पास क्या बचा, देखो यहाँ पे क्या बचा, one by seven, two by seven, three by seven, four by seven, five by seven. तो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बताता हूं, जो बचा यहाँ पे लास्ट यहाँ देखना, यहाँ ये ऊपर वाला, इसका आधा, इसका हाफ करके इसमें ऐड कर देना, आंसर निकल जाएगा। हाफ करो, छह का आधा कितना हो गया, तीन, जोड़ो आंसर निकल गया पांच हजार नौ सौ संतानवे।
ट्रिपल नाइन वाले को जोड़ लिए, और जितना ये सीरीज बचे लास्ट में, छह तक बचे छह का आधा, दस तक जाए दस का आधा, बारह तक जाए बारह का आधा, लास्ट में आप जोड़ देना, क्योंकि इसको सॉल्व करोगे तो टाइम लगेगा। मैं आपको पहले बताता हूँ, शॉर्ट बता दिया, और बोला प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक। आप यहाँ पे अगर सॉल्व करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, देख लीजिए, आप सॉल्व कीजिए। तो ट्रिपल नाइन वाले को सॉल्व कर दिए, आपके पास बचा क्या, एक बार देख लो आप, one by seven plus two by, साथ ही नोट कर लीजिए, two by seven plus three by seven plus four by seven plus five by seven plus six by seven. Classroom है, क्लास में देखने के लिए कोई बात नहीं, आपको अच्छा भी लगेगा, समझ ही रहेंगे जितना मैथ को रटना है। तो इसका एलसीएम कितना हो गया, सेवन, ऊपर में क्या आ गया, one plus two plus three plus four plus five plus six, ठीक है। अब इसको जोड़िए, एक दो तीन, तीन तीन छह, छह चार दस, दस पांच पंद्रह, पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस बटे सात, सात या इक्कीस, कितना आया, आया ना। तो सॉल्व करोगे तो तीन ही आएगा। तो शॉर्ट में क्या बिठाना है आपको, इतना टाइम तो नहीं रहेगा। अब मान लीजिए सीरीज रहा पच्चीस तक, तो पच्चीस तक जोड़ते जाओगे, ऐसा नहीं करोगे। तो शॉर्ट में क्या बता दिया मैंने, साबित भी कर दिया कि लास्ट जो यहां रहेगा उसका हाफ करके इसमें फट से ऐड कर देना। ये देखो करोगे तो ऐसे होगा, उतना टाइम नहीं रहता है, कुछ चीजें आपको बहुत शॉर्ट मोड में चलनी पड़ेगी। कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन आप बना के देखिए, कोई नहीं, ये हटाता हूं। अब अगला क्वेश्चन बना के देखिए, दोनों क्वेश्चन ठीक, triple nine one by five plus triple nine two by five plus triple nine three by five plus triple nine four by five. Solve करके देखिए कितना आएगा, कितना आएगा, फाइव नाइन नाइन एट। देखिए ट्रिपल नाइन को कितनी बार डायरेक्ट में कर रहा हूं, अब आपको पूरा क्लियर है ना, अब डायरेक्ट करना है। ट्रिपल नाइन को कितनी बार, फोर बार मल्टीप्लाई करेंगे, तो ट्रिपल नाइन मल्टीप्लाई फोर, इसको क्या लिख लेंगे, एक हजार माइनस एक, इसको चार, चार हजार में से चार चला गया, नहीं चार हजार चार गया कितना हो गया, तीन हजार नौ सौ छियानवे, और चार का आधा, तो चार का आधा कितना हो जाएगा टू, तो थ्री नाइन नाइन एट, मतलब दो सेकेंड में बनेगा, दो सेकेंड में बनेगा। लेकिन इसको बनाने के लिए कितनी मेहनत की देख लो, इस क्वेश्चन को बनाने कितना टाइम लगा है, तो बात को समझनी है पहले, बात समझेंगे तो कुछ नहीं है। एक क्वेश्चन और बना, कैसे भी क्वेश्चन दे सकता है, खाली आप घबराना मत, क्वेश्चन कैसे भी दे सकता है, बड़े बड़े क्वेश्चन देते हैं, जानते हैं सीरीज बना देता है क्वेश्चन को। एक क्वेश्चन आप और लिखिए, double nine one upon thirteen plus double nine two upon thirteen plus double nine three upon thirteen plus dot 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 series बना के दे देगा, double nine twelve upon thirteen. Solve कर देखिए, बेसिक कैलकुलेशन अच्छा रखिए, बाकी काम हमारा है। वन टू कितना रहा है, डबल नाइन, हाँ डबल नाइन, डबल नाइन को कितनी बार गुना करना है, ट्वेल्व, नहीं डबल नाइन को कितनी बार गुना करना है, बारह बार तक गुना करना है। अब ये तो बहुत इजी है, अब डबल नाइन को बारह से गुना कर दो, या ज्यादा दिक्कत होती है तो क्या करोगे, एक सौ माइनस एक, नहीं तो बारह सौ, बारह सौ में से बारह जाएगा, नहीं बारह सौ में से बारह जाएगा कितना जाएगा, ग्यारह सौ, आ बारह का आधा। जबरदस्त सॉल्यूशन दिया हूं, प्लस सिक्स, तो double nine double one sorry double one nine four, ग्यारह सौ चौरानवे आपका आंसर। कोई भी बना लेंगे, देख लीजिए। अच्छा कोई जरूरी नहीं है कि आपको ये नाइन पे बना के देगा, कोई भी नंबर देता है। एक बार मैंने रेलवे के एनटीपीसी एग्जाम में देख लिया था, वन पे क्वेश्चन दे दिया था, फाइव पे क्वेश्चन दे देगा। क्वेश्चन कैसे भी आपको पूछ सकता है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। जैसे क्वेश्चन बना के देखिए आप, eleven one upon twenty three plus eleven two upon twenty three, math है ना, क्वेश्चन कैसे ही बना सकता है, समझे हैं, सारा क्वेश्चन एक ही होता है। Double one three by twenty three plus dot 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 double one twenty two by twenty three, solve करके देखिए। टू फिफ्टी थ्री, दो सौ तिरपन। क्लियर है? क्वेश्चन कैसे भी बना सकता है, कैसे भी मतलब कैसे भी, वो मैं भी नहीं जानता हूं, मैं चीजें बता दिया हूं आपको, देख लीजिए। कंप्लीट होने वाला है आपकी क्लास आज की, कंप्लीट है टॉपिक।
एक क्वेश्चन आप और बना के देखिए, क्लियर है ना सबसे? क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकता है, ठीक है। Double five one upon twenty nine, बहुत भयंकर भयंकर चीज बनाता है। Double five two upon twenty nine plus double five three upon twenty nine plus dot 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 double five twenty two twenty eight, extremely sorry, twenty eight upon में ट्वेंटी नाइन। सॉल्व करके देखिए। लास्ट मतलब लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, आपका पूरा टॉपिक कंप्लीट है, फुल टॉपिक, निश्चिंत रहिए। अगर इस टाइप से यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आपसे छूटेगा नहीं, बाकी आप अपना प्रैक्टिस करते रहिए इसको। कितना आएगा देखिए सब लोग, कुछ नहीं है, पचपन को अट्ठाईस से गुना करना है आपको, तो पचपन को अट्ठाईस से गुना कर दीजिए, तो पचपन को अट्ठाईस से गुना किया कितना आया, पंद्रह सौ चालीस आया है। और अट्ठाईस का ही क्या रखना है यहाँ आधा, तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस का आधा कितना आ जाएगा, चौदह। क्लियर है? तो कितना आ गया, फोर फाइव फाइव वन, पंद्रह सौ चौवन इसका आंसर है। कोई दिक्कत देख लीजिए, कंप्लीट क्लास है, फुल टॉपिक था इसका, ठीक है ना। इसी को आप बार बार रिवाइज करते रहेंगे, ठीक है। चलिए आज की क्लास यहीं कंप्लीट करते हैं, ठीक है। फिर कल आप लोगों को इसी टाइम में आना है, ठीक है ना। हाँ हटा दूं इसको, ये एन वाला इक्वेशन में प्रॉब्लम है क्या आपको? हाँ ये वाले में प्रॉब्लम है ना, घर पे दे दूं होमवर्क के लिए, देता हूं, कोई दिक्कत नहीं। इसको हटा दें, वो क्वेश्चन दे दूं कि सिर्फ मैं इक्वेशन दे दूं एन वाले में? हाँ तो कोई दिक्कत नहीं, ले लीजिए, सॉल्व कर लीजिए घर पे। सिक्स है ये, one by twelve plus dot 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 one upon n into n plus one equals to five by eight, तो एन का वैल्यू निकालना है, one by six plus one by twelve plus one by twenty plus dot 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 one. तो हैवी क्वेश्चन दे दूं, n plus one into n plus two equals to one by ten, तो एन का वैल्यू निकालना। आप घबराइए मत, मैं सारी चीज़ें दूंगा, अभी थोड़ा बेस ठीक कर देते हैं ना, उसके बाद one by two plus one by six plus one by twelve plus dot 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 one upon n plus, ये एक बार ए लिख लीजिए, a plus four into a plus five equals to three by four. इसमें ए का वैल्यू निकालना है। One upon one multiply three plus one upon three multiply five plus one upon five multiply seven dot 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 twenty three multiply twenty five. एक ये भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है, कर लीजिएगा। Triple one one upon nineteen plus triple one one two upon nineteen plus triple one three upon nineteen plus dot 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 triple one eighteen upon nineteen. ये चार पांच क्वेश्चन बना लीजिए।